दीलललन टॉप शो इस स्पॉंसर्ड बाइ खाता बुक, बिस्निस हुआ इजी इसका टेखनोलोजी का लफ तो कम नहीं हो सकता है, लेकिन QR का हिसाब सिंपल हो सकता है क्या? कैसे? खाता बुक, बिस्निस हुआ इजी मार्च के महिने में 500 केस से शुरू होकर आज 6 महिने बाद भारत में कोरोना संक्रमर के आंकड़े 58 लाग को पार कर चुके है स्क्रीन पर आपको एक वीडियो नजर आ रहा होगा यह मुंबई की लोकल ट्रेन का है, भीड भड़क का लोकल ट्रेन में पदस्तूर जारी है लोगों को लग रहा है कोरोना वाइरस को ऐसा नजर अंदास करेंगे कि वो लेफ्ट आउट फील करके मर जाएगा जबकि स्थिती ऐसी नहीं है, कौमिक नहीं है, सब कुछ वैक्सीन पर निर भर है और दुनिया भर में वैक्सीन भी क्या आपने तैल अक्ष के हिसाब से चल रही है इसी पर शो में विस्तार से बाग पिशले कुछ दिनों से 90,000 से ज़ादा केस प्रति दिन सामने आ रहे थे अब ये आकड़ा 85 से 86,000 के बीच है ये आकड़ा नीचे कैसे आया, सरकार में साफ नहीं बताया अभी भी तसली दी जा रही है सरकार के डेटा के मताबिक बुद्वार 33 सितंबर को लगातार छटवे दिन रिकवरी के मामले संक्रमन के नए मामलों से ज़ादा रहे साथी एक्टिव मामलों की संख्या भी घटी 17 सितंबर को जहां 10.17 लाग एक्टिव मामले थे वहीं अभी ये 9 लाग के असपास है किसी मामारी में एक्टिव मामले सबसे ज़्यादा महत्तु रखते है क्योंकि संक्रमन इनी से फैलता है ऐसे मैं कहा जा रहा है कि एक्टिव मामलों की संक्या घटना राहत की बात है लेकिन क्या सब को चितना राहत भरा है जबाब है नहीं इस्तिती अभी संभली नहीं है बलकि और बुरी हो सकती है एक्टिव केस की संख्या 10 लाग प्रती दिन से 9 लाग प्रती दिन हो जाना खुश होने वाली बात नहीं है थोड़ी राहत है तो ठीक है एक चीज और टेस्टिंग की संख्या में भी पहले से कमी आई है तो ये भी एक वज़े है कि मामले कमा रहे है उमीदें अभी भी वैक्सीन से है 17 सितंबर को राज्यसभा में केंद्री स्वास्प और परिवार करन्यान मंत्री डॉक्टर हर्षवर्दन ने कोविट पर चर्चा के बाद जवाब दिया था कि अगले साल की शुरुआत तक वैक्सीन आ सकती है पर उन्होंने आशंका भी जताई थी कि वैक्सीन आते ही सबको उपलब्द होने में कटनाई होगी उन्होंने बताया था कि तीन वैक्सीन ट्राइल के पहले दूसरे और तीसरे चर्णों में च्छे क्लिनिकल ट्राइल रजिस्टर्ड है और ICMR छे साइट पर ट्राइल कर रहा है हर कोई जानना चाहता है भारत समय दुनिया भर में वैक्सीन की ताजा इस्थिति क्या है जिन वेक्सीनों पर सबसे ज़ादा उम्मीदे हैं, वो किस चरण में हैं, जानते हैं. दुनिया भर में 182 वेक्सीन कैंडिट prop voucher प्री क्लिनिकल या क्लिनिकल ट्रैल की स्टेज ही पर हैं, इसमें से 36 क्लिनिकल ट्रैल और 9 हूमन ट्रैल के चरण में हैं, मारत में कम से कम आठ वैक्सीन कैनिडेट लाइन में हैं, जिनमें से दो कैनिडेट दूसरे चरण में हैं, या कैनिडेट मतलब दवाई, ऐसे समझे हैं। सबसे ज़्यादा Oxford University की वैक्सीन की चर्चा होती है, जिसे Estrogenica फार्मा कंपनी के साथ मिलकर बनाया जा रहा है। और भी कुछ चर्चित नाम हैं, जैसे Moderna, Pfizer, BioNTech, Johnson & Johnson, Sanofi और Novavax. रूस के मॉस्को में, Gamelia Institute ने वैक्सीन बना लेने का दावा किया, इस पूतनिक 5 नाम रखा, इस वैक्सीन का रेजिस्ट्रेशन हुआ, इसके बाद इसका इसका इस्तमाल वहां किया जा रहा है। चीन में भी तीन वैक्सीन के इस्तमाल को मंजूर ही दी गई है। और भारत में किन वैक्सीन पर दाव लगा हैं? और वो हैं किस स्टेज में? हमारे देश में Serum Institute of India यानि कि SII, Oxford University वाली वैक्सीन पर काम कर रहा है। Human trial फिलाल पहले और दूर से चरण में है। Serum Institute अमरीका की फार्मा कंपनी Novavax की वैक्सीन भी लाएगा। South Africa में इस वैक्सीन के दूसरे चरण का trial चल रहा है। October में तीसरा चरण प्रस्तावित है। भारत में इसका trial नवंबर से होगा इसकी सम्भावना है। इन दोनों partnership के अलावा Serum Institute अफ इंडिया खुद भी वैक्सीन बना रहा है। इसके लिए उसने Oxford University से जुड़ी spy biotech company के साथ साज़ेदारी की है। इस वैक्सीन का trial Australia में हो रहा है पहले और दूसरे चरण का clean call trial। रूस की वैक्सीन भारत लाने की जिम्मेदारी डॉक्टर रेडी इस लेबरिटरीज के पास है। लेकिन trial की तारीकों का भी एलान नहीं हुआ है। इसके लाबा है हेदराबाद इस्तित फार्मा कंपनी बायोलोजिकल ई जॉंसन और जॉंसन की बनाई वैक्सीन भारत लाईगी। दोनों मिलकर पहले और दूसरे चरण पर काम कर रहे हैं। तीसरा चरण अक्टूबर में शुरू होगा। भारत बायोटेक और जाइडस कैंडिला के वैक्सीन कैंडिडेट का ट्रायल भी दूसरे चरण में है। आप देखते हैं कि दुनिया के कुछ दूसरी चर्चित वैक्सीन उनका बार-बार जिक्त आ रहा है। अब यह जान लीजे कि वो किस स्टेज में है। सबसे पहले ऑक्सफ़र्ड वाली वैक्सीन, अमरीका में इसका फेज 3 ट्रायल अभी रोका है। पिछले दिनों लंडन से और UK से ख़बर आई थी कि एक मरीज में साइड इफेक्ट दिखे। कुछ समय के बाद Human Trail रोकना पड़ा। लेकिन भारत और England में इसके ट्रायल फिर से शुरू हो गए है। अगले साल की शुरुआत तक वैक्सीन के उपलब्ध होने की संभावना है। अगला नाम है Moderna का। अमरीका इस्तेद इस बायोटेक कंपनी की वैक्सीन ट्रायल के तीसरे चरण में है। कंपनी का कहना है वैक्सीन का कितना असर लोगों पर पढ़ रहा है। इसका डेटा हमें दिसमबर 2020 तक मिल जाएगा। चीन और रूस की वैक्सीन का तीसरे चरण का ट्रायल पूरा नहीं हुआ लेकिन इस्तमाल धडल्ले से हो रहा है। चीन की एक वैक्सीन को सर्यक तरव अमीरात में अमर्जनसी इस्तमाल के लिए मंजूरी भी दी गई है। तो हमें कब तक वैक्सीन मिल सकती है सबसे बड़ा सवाल जिन वैक्सीन का सबसे ज़्यादा इंतिजार है उनमें से कोई भी पूरी तरह तयार नहीं है। बार- decay ये कहा जाता रहा है कि साल के अंत तक या अगले साल की शुरुआत में वैक्सीन उपलबद हो जाएगी। रूस की वैक्सीन सबसे पहले उपलबद होने की संभावना है। अगर वह भारत समय दुनिया के लिए वैक्सीन भेशता है। अगर भेचता है। ये अगर क्यों जोड़ा? क्योंकि चीन की तरह रूस से भी सूचनाय थोड़ा च्छन कराती है। मीडिया का दावा है वहाँ कि इस पूतनिक 5 वैक्सीन का पहला बैच रूस के नागरिकों में बाटा जा रहा है। इसके बाद Oxford University की वैक्सीन उपलब दो सकती है। लेकिन बरस कांथ होने में अभी तीन महीने का समय है। और ज्यादातर वैक्सीन की human trial में बड़े इस्तर पर सकरात्मक परणाम अभी तक नहीं आये है। ऐसे में समय पर वैक्सीन मिलने के दावों पर कई सवाल बरकरार है। फिर से स्रास्तमंत्री हर्चवरदन के बयान पर लोटें तो वैक्सीन मिलने के बाद उसे जनसलव होने में भी वक्त लगेगा। ऐसे में यही कहा जा सकता है कि उम्मीद एक जिन्दा शब्द है और जब तक ये उम्मीद जिन्दा बनी रहे तब तक के लिए सावधानी बरतनी होगी। गुटना, कंधा या कमाल, चाहे जैसा हो दर्द, डॉक्टर अर्थो आपको देता है दर्द से पूरी आजाती, एक भरपूर सिद्दगी।